हेलो बच्चों, मैं Deependra Singh आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Radhey Study Hub में स्वागत करता हूं। क्लास ट्वेल्थ के जो बच्चे हैं वो पढ़ रहे थे न्यूमेरिकल वैधुत चालन लेसन के 20 नंबर न्यूमेरिकल तक आप लोगों ने पढ़ लिया था। आज इस लेक्चर में आप सभी को हम बताएंगे ट्वेंटी फर्स्ट नंबर न्यूमेरिकल से या इक्कीस नंबर न्यूमेरिकल से। तो देखिए इक्कीस नंबर न्यूमेरिकल आपसे क्या कह रहा है, इक्कीस नंबर इसमें आपसे कह रहा है कि एक तार की लंबाई सौ मीटर है, आपको स्क्रीन में दिख रहा है, तो दे रहा है तार की लंबाई, तार की जो लंबाई है वो कह रहा है एल बराबर सौ मीटर, ये कह रहा है। इसके बाद कह रहा है दो मिलीमीटर व्यास है, तो इसका जो व्यास है, व्यास जब निकालेंगे डी बराबर वो आएगा दो मिलीमीटर, दो मिलीमीटर व्यास हो गया। इससे इसकी त्रिज्या जब निकालेंगे तो त्रिज्या जो आएगी आर बराबर वो होती है व्यास का आधा डी बाई टू, तो टू अपॉन टू बराबर हो जाएगा एक मिलीमीटर। एक मिलीमीटर को मीटर बदल देंगे तो आ जाएगा वन इंटू टेन की पावर माइनस थ्री मीटर के, ये हो गया इसका आंसर। इसके बाद कह रहा है कि तार के पदार्थ का जो विशिष्ट प्रतिरोध है, विशिष्ट प्रतिरोध आपको दे रहा है, विशिष्ट प्रतिरोध, विशिष्ट प्रतिरोध आप जानते हैं क्या होता है, रो, और रो का मान जो आपको दे रहा है वो आपसे कह रहा है कि four point eight into ten की power minus eight, four point eight into ten की पावर माइनस एट ओम मीटर है, इसका जो मान है इतने ओम मीटर है। इसके बाद आपसे कह रहा है कि इसी पदार्थ के समान द्रव्यमान परंतु दोगुने व्यास के तार का प्रतिरोध ज्ञात कीजिए। समान द्रव्यमान इसी पदार्थ का, मतलब जो जिस पदार्थ का ये बना है उसी पदार्थ का वो है। समान द्रव्यमान का मतलब जितना इसका द्रव्यमान उतना उसका द्रव्यमान के पदार्थ का दोगुने व्यास के तार का प्रतिरोध ज्ञात कीजिए। तो पहले तो इसी का प्रतिरोध निकाल लो, इसका जब प्रतिरोध निकाल लेंगे, या देखो आप चीज़ एक चीज़ याद रखिएगा, इसकी लंबाई हमने मान ली इतनी है और दूसरे तार का की मान ली हमने लंबाई क्या है, माना दोगुने इसी पदार्थ के, इसी पदार्थ के समान द्रव्यमान व दोगुने व्यास के तार का प्रतिरोध, दोगुने व्यास के तार की लंबाई, इसकी जो लंबाई L2 मानेंगे वो हमने मान लिया कितनी है, L है। क्लियर। अब देखो कह रहा है जो व्यास है इसका वो कितना है, दोगुना है, तो त्रिज्या भी कितनी होगी इसकी, दोगुनी होगी। तो मतलब इसकी जब त्रिज्या एक मिलीमीटर थी तो इसकी त्रिज्या ये आर वन मान ली, इसकी त्रिज्या जो हो जाएगी are to हो जाएगी। और are to का जो मान मान लिया वो हमने, वो कितना हो जाएगा इसका दोगुना, तो हो जाएगा टू इंटू टेन की पावर माइनस थ्री मीटर। क्योंकि व्यास दोगुना था तो यहाँ पे दो था तो इसका व्यास आएगा चार, और चार का आधा करेंगे तो कितना आएगा दो, टू इंटू टेन की पावर माइनस थ्री मीटर। इसके बाद इसकी त्रिज्या हो गई। देखो द्रव्यमान समान है, द्रव्यमान समान है और पदार्थ भी समान है, तो देखो आयतन बराबर होता है द्रव्यमान इंटू घनत्व। क्लियर। तो द्रव्यमान और देखो आयतन बराबर आपने पढ़ा है, या आयतन बराबर आप पढ़ेंगे, आयतन बराबर होता है द्रव्यमान अपॉन घनत्व। अब अगर इनके द्रव्यमान समान है दो पदार्थों के, ये दोनों के मान नहीं बदल रहे हैं तो ये भी क्या होगा, नहीं बदलेगा। मतलब दोनों पदार्थ के आयतन जो है वो क्या है, समान है। तो निकालेंगे आयतन V1, आयतन V1 बराबर आयतन V2, मतलब पहले तार का आयतन और दूसरे तार का आयतन। आयतन का फार्मूला होता है क्षेत्रफल इंटू लंबाई, इसका भी होगा क्षेत्रफल इंटू लंबाई, तो A two into L two. यहाँ से निकालेंगे आएगा A one upon A two बराबर L two upon L one. L two क्या कह रहा है आपको पता नहीं है, ए वन कितना कह रहा है, ए वन आपको दे रहा है क्या होगा पाई आर वन स्क्वायर, और ए टू क्या होगा pi R two square. Pi से पाई कैंसिल, आर वन का मान रखेंगे वन इंटू टेन की पावर माइनस थ्री, तो इस वन का स्क्वायर तो वन होगा, टेन की पावर माइनस थ्री का जो स्क्वायर होगा वो कितना हो जाएगा माइनस के सिक्स। ऐसे इसका करेंगे जो त्रिज्या ही are to, इसका दो का स्क्वायर चार होगा, और इसका करेंगे टेन की पावर कितनी हो जाएगी माइनस के सिक्स, माइनस थ्री का स्क्वायर, ये कैंसिल हो गया। तो ये आ गया A one upon A two बराबर L two upon L one बराबर आ गया कितने के, आर वन का स्क्वायर अपॉन are to का स्क्वायर, ये आ गया एक बटे चार। अब देखो लंबाई अगर आपको निकालना है एल टू का मान, तो एल वन आपको दे रहा था कितना हंड्रेड, तो L two upon L one की जगह रखेंगे हंड्रेड, क्योंकि हंड्रेड मीटर दे रहा है, और हो जाएगा एक बटे चार, चार से काटेंगे पच्चीस बार और पच्चीस एकम पच्चीस, तो जो एल वन एल टू का मान आया वो आ गया पच्चीस।
एल टू का जो मान आया एल टू वो आ गया पच्चीस मीटर। अब आपको एल टू भी पता है, आर टू भी पता है, विशिष्ट प्रतिरोध भी पता है, तो आप क्या निकाल लेंगे, प्रतिरोध। प्रतिरोध का फार्मूला लगाएंगे, प्रतिरोध दूसरे तार का प्रतिरोध आर टू, आर टू बराबर होगा rho L two upon A two. Rho का मान रखेंगे, रो की वैल्यू रखेंगे कितनी दे रहा है, four point eight into ten की power minus eight, four point eight into ten की पावर माइनस एट। और एल टू का मान आपको कितना दे रहा है, एल टू आपका आया है पच्चीस, और इसकी जगह रखेंगे pi R square, pi R two का square, four point eight into ten की पावर माइनस एट इंटू पच्चीस ट्वेंटी फाइव, पाई का मान three point one four into R two का मान, आर टू आपको कितना दे रहा था, टू इंटू टेन की पावर माइनस थ्री, दो का स्क्वायर करेंगे कितना होगा चार, और इसका होगा टेन की पावर माइनस सिक्स, तो चार गुणा टेन की पावर माइनस सिक्स, चार से काटेंगे इसको, बारह चौको अड़तालीस, वन पॉइंट टू ये हो जाएगा। अगर हम यहाँ जीरो लगा के इस दशमलव से इस दशमलव को काट दें, ये आ जाएगा। दो से अगर काटे तो दो से साठ आएगा, दो से इसको आया काटेंगे एक सौ सत्तावन, दो एकम दो बचेंगे एक, एक इसको दिया ग्यारह, दो पंचे दस, ग्यारह से दस हट गए बचेगा एक, इसको दिया चौदह, दो सत्ते चौदह, और इंटू कितना दे रहा है पच्चीस, और टेन की पावर ये ऊपर जाएगा माइनस छः तो प्लस का हो जाएगा, माइनस आठ था प्लस के छः। अब एक सौ सत्तावन पहले साठ का गुणा इसमें करेंगे, पच्चीस अट्ठे डेढ़ सौ और एक ये जीरो तो हो गए पंद्रह सौ, नीचे आ रहा है one five seven into ten की पावर ये हो जाएगा माइनस टू। अब एक सौ सत्तावन से भाग दीजिए किसमें, पंद्रह सौ में, पंद्रह सौ में भाग देना है, नौ बार जाएगा, नौ का गुणा करेंगे नौ सौ तिरसठ की तीन अस्सी लगा छः, नौ पना पैंतालीस, पैंतालीस में छः जोड़ेंगे, छः पैंतालीस और छः जो होंगे वो आ जाएंगे इक्यावन, अस्सी लगा पाँच, नौ एकम नौ और नौ पाँच कितने हो जाएंगे चौदह, घटाएंगे दस, दस में तीन गए बचेंगे सात, कैलकुलेशन एक बार चेक कर लेना, यहाँ बचेगा नौ, नौ में एक जाएंगे बचेंगे आठ, इतना आया, भाग जाएगा नहीं दशमलव लगाएंगे जीरो आ गया, पंद्रह चौको साठ, पंद्रह पना पचहत्तर, पाँच बार जाएगा, पाँच सते पैंतीस की पाँच, पंद्रह पना पचम पच्चीस, पच्चीस तीन कितने हो जाएंगे, पचम पच्चीस और पच्चीस तीन हो जाएंगे अट्ठाईस, पाँच एकम पाँच, पाँच दो सात, इसको घटाएंगे यहाँ बचेगा पाँच, यहाँ सोलह, सोलह में बच गए आठ, आठ अट्ठे सोलह, फिर जीरो, फिर कितने बार जाएगा, फिर पाँच बार जाएगा, तो कितना आ जाएगा आंसर आपका नाइन, यहाँ पे भी फिर से पाँच बार चला जाएगा, तो ये जो आएगा वो आएगा nine point five five into ten की पावर माइनस टू। दो अंक अगर इस तरफ दशमलव ले आए तो zero point zero nine five five इतने ओम आ जाएगा इसका आंसर। द्वितीय तार का प्रतिरोध zero point nine five five ohm, ये हो जाएगा इसका आंसर। फिर से एक बार देख लीजिए प्रश्न को। तार की लंबाई दे रहा था सौ मीटर लंबा तार है जिसका व्यास दो मिलीमीटर है, इससे हमने क्या निकाल ली, त्रिज्या निकाल ली व्यास का आधा करके। एक मिलीमीटर आई, मिलीमीटर को हमने किस में बदला, मीटर में बदल दिया। विशिष्ट प्रतिरोध दे रहा था ओम में।
इसके समान द्रव्यमान और दोगुने व्यास के तार की बात कर रहा है, तो समान द्रव्यमान है, व्यास दोगुना है, तो जब द्रव्यमान समान हो और वही पदार्थ हो तो हमने क्या बताया, आयतन क्या होते हैं, समान होते हैं। एल टू कितना मान लिया, एल के, या एल टू को एल मानने की जरूरत ही नहीं है आपको, बिना एल टू के माने हो गए। इसको सॉल्व करके हमने किसका मान निकाल लिया, एल टू का मान निकाल लिया। अब एल टू पता चल गया, त्रिज्या आपको पता चल गई, तो जब त्रिज्या और एल टू पता है, विशिष्ट प्रतिरोध पता है, तो are to का फार्मूला लगा के इसको फिर सॉल्व कर लेंगे। कैलकुलेशन देखने के लिए नहीं समझ में आया तो वीडियो को क्या करेंगे, रिवर्स करेंगे और फिर से देखेंगे। नोट कीजिए। देखिए ट्वेंटी टू नंबर प्रश्न। अब इस टाइप के कई प्रश्न लगेंगे आपके, एग्जाम्पल भी इस टाइप के प्रश्न दिए गए हैं। आपसे कह रहा है पाँच ओम के एक मोटे तार को एक पतले तार में खींचा जाता है, तो तार का जो प्रतिरोध दे रहा है वो कितना दे रहा है, तार का प्रतिरोध आर वन दे रहा है पाँच ओम, या आप कह सकते हैं पहले तार का प्रतिरोध। इसको खींच के क्या किया गया, इसकी लंबाई को तीन गुना कर दिया गया। तो माना इस तार की लंबाई, तार की लंबाई एल वन बराबर जो है वो है एल मीटर, तथा क्षेत्रफल जो है इसका परिच्छेद क्षेत्रफल वो ए वन बराबर मान लिया, बराबर मान लिया ए वन। कह रहा है कि तार की लंबाई को खींचकर क्या किया गया, तीन गुना कर दिया गया। माना दूसरे तार की लंबाई, माना क्या लिखेंगे, यदि तार की जो लंबाई है, लंबाई को क्या कर दिया गया, तीन गुना कर दिया गया, तो एम बाई एल टू जो हो गई वो पहले अगर एल थी तो अब कितनी हो गई, थ्री एल हो गई। तब माना परिच्छेद क्षेत्रफल, तब परिच्छेद क्षेत्रफल, जो परिच्छेद क्षेत्रफल ए बराबर मान लिया वो क्या ले लिया, ए टू। समझ में आया? पहले माना पाँच ओम के तार का तार है जिसकी लंबाई हमने मान ली कितनी है, एल वन और क्षेत्रफल ए टू है। अब इस तार को खींचकर इसकी लंबाई कितनी कर दी गई, तीन गुनी, तो पहले एल थी अब कितनी हो गई, थ्री एल। तब माना आप देखो जब तार को खींचेंगे तो उसके पृष्ठ क्षेत्रफल में परिवर्तन होगा, मतलब मोटाई में परिवर्तन होगा कि नहीं होगा, तो उसकी अब हमने मान लिया क्षेत्रफल कितना हो गया, ए टू हो गया। अब देखो वही पदार्थ था जो तार था पहले, उसी को खींच के बढ़ाया गया, मतलब आयतन तो परिवर्तित नहीं होगा, मतलब आयतन वी वन, आयतन वी वन बराबर आयतन वी टू, आयतन परिवर्तित नहीं हो रहा है। आयतन बराबर होता है क्षेत्रफल इंटू लंबाई, क्षेत्रफल इंटू लंबाई। वी वन निकालेंगे तो ए वन एल वन और वी टू निकालेंगे तो ए टू एल टू। इससे A one upon A two का मान निकालिए, तो ए टू इधर मल्टीप्लाई में था तो डिवाइड में हो गया, और इसके बाद अगर करोगे एल टू तो एल वन ही मल्टीप्लाई में था तो एल वन इधर डिवाइड में हो जाएगा। एल टू का मान आपको कितना दे रहा है, थ्री एल, और एल वन का मान आपको कितना दे रहा है, एल, एल से एल कैंसिल हो गया तो A one upon A two बराबर L two upon L one बराबर आ गया तीन के। अब आपसे पूछ रहा है कि दूसरे तार का खींचने के बाद तार का प्रतिरोध ज्ञात कीजिए, तो निकालेंगे प्रतिरोध आर वन जो है, प्रतिरोध आर वन अपॉन प्रतिरोध आर टू, इनका मान निकालिए आप। तो प्रतिरोध बराबर होता है rho L one upon A one, और ये हो जाएगा rho L two upon A two, ये हो जाएगा। क्लियर। अब देखो इससे ध्यान दीजिए, इससे देखो अगर हम इससे निकालें A two upon A one और इससे इसको उल्टा कर दें तो L one upon L two, तो ये भी उल्टा हो जाएगा वन अपॉन थ्री, उल्टा कर दिया गया, इसको पलटाया A two upon A one, इसको पलटाया L one upon L two, इसको पलटाया वन अपॉन तीन हो गया। अब इसमें रो से तो रो कैंसिल हो रहा है, आ रहा है R one upon R two बराबर, ये ऊपर चला जाएगा तो हो जाएगा ए टू और नीचे इसके है ए वन और इंटू ये दे रहा है एल वन और एल वन के नीचे कर दो L two. Clear. Eight R one का जो मान दे रहा है वो आपको कह रहा था पाँच ओम है, तो ये तो आपको दे रहा है पाँच ओम, ये are to आपको ज्ञात करना है बराबर A two upon A one, तो A two upon A one का मान क्या दे रहा है, एक बटे तीन दे रहा है, एक बटे तीन। L one upon L two, तो L one upon L two कितना दे रहा है, ये भी एक बटे तीन दे रहा है, एक बटे तीन। तो पाँच बटे are to बराबर एक का एक में मल्टीप्लाई करेंगे एक, तीन त्रिक नौ, नौ का पाँच में गुणा करेंगे are to का एक में, तो are to का एक में करेंगे are to और नौ पना पैंतालीस, तो पैंतालीस ओम जो है इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा। तीन गुना लंबे तार का जो प्रतिरोध होगा वो कितना हो जाएगा, पैंतालीस ओम हो जाएगा। ये हो गया इसका आंसर, नोट कीजिए। देखिए twenty three number, twenty three number कह रहा है कि एक आर ओम प्रतिरोध के तार को खींचकर उसकी लंबाई कितनी कर दी जाती है, तीन गुनी कर दी जाती है। तो तार का प्रतिरोध दे रहा है, पहले तार का प्रतिरोध आपको दे रहा है आर वन बराबर आर, इसकी लंबाई को तीन गुना कर दिया गया, तो इसकी माना तार की लंबाई, माना तार की जो लंबाई है वो एल वन बराबर एल है तथा क्षेत्रफल, कौन सा क्षेत्रफल, परिच्छेद क्षेत्रफल ए वन बराबर ए के। कह रहा है तार की लंबाई को खींचकर तीन गुना कर दिया जाता है, जब लंबाई कर दी गई कितनी, एल टू को कर दिया गया थ्री एल, ये मान लिया एट वन है, तब माना परिच्छेद क्षेत्रफल, परिच्छेद क्षेत्रफल जो है वो हमने माना कितना है, ए टू है। अब देखो द्रव्यमान तो दोनों के समान है क्योंकि उसी तार को खींचा गया है। तो देखो द्रव्यमान जो होता है, पहले जितना द्रव्यमान था, द्रव्यमान एम वन वही बराबर द्रव्यमान बाद में है एम टू। द्रव्यमान बराबर बता चुके हैं क्या होता है, आयतन इंटू घनत्व, ये भी आयतन इंटू घनत्व। आपको पता है कि आयतन क्या होता है, क्षेत्रफल इंटू लंबाई। घनत्व अगर उसी पदार्थ का ले रहे हैं, जैसे लोहे का लेंगे, ये भी लोहे का पदार्थ तो ये भी लोहे का पदार्थ, तो उसका घनत्व समान होगा। तो उसी पदार्थ को खींचा गया है तो इसका घनत्व अगर इसका स्मॉल डी है तो इसका भी घनत्व ए डी होगा। आयतन क्या होगा, A two into L two और ये डी, डी से डी कैंसिल, इस प्रकार आयतन क्या आ जाते हैं बराबर, तभी हम आयतन बराबर रख रहे हैं। अब देखो इससे अगर हम लोग सॉल्व करेंगे तो A one upon A two जो आएगा, या ये एल वन एल टू इस तरफ आ गया, ए टू ए वन इधर मल्टीप्लाई में था, ए वन डिवाइड में हो गया। एल वन की बच्चों वैल्यू रखेंगे दे रहा है एल, एल टू की वैल्यू रखेंगे एल टू की दे रहा है थ्री एल, एल से एल कैंसिल हो जाएगा तो ये आएगा वन अपॉन थ्री, अर्थात L one upon L two आया one upon three, L one upon L two हो या A two upon A one हो, क्या आया वन अपॉन थ्री आया। अब कह रहा है इसका प्रतिरोध ज्ञात कीजिए, पहले इसका प्रतिरोध निकालते हैं, तो निकालेंगे प्रतिरोध आर वन अपॉन प्रतिरोध आर टू। आर वन है rho L one upon A one, ये rho L two upon A two, rho से रो कैंसिल, आर वन की जगह रखेंगे क्या, आर वन बराबर दे रहा था आर अपॉन आर टू बराबर ये L one upon L two, A two ऊपर जाएगा, ये ऊपर चला जाएगा ऐसे, तो ए टू और नीचे क्या दे रहा है ए वन, तो R upon R two. L one upon L two की बात करें तो L one upon L two क्या आया वन अपॉन थ्री आया, तो ये हो जाएगा one upon three. A two upon A one की बात करें तो ये भी दे रहा है वन अपॉन थ्री, तो ये हो गया वन अपॉन थ्री। तीन त्रिक नौ, नौ का इसमें गुणा करेंगे तो आर टू का जो मान आएगा, आर टू का एक में गुणा करेंगे आर टू आएगा, और आर टू बराबर हो जाएगा नाइन आर के। इसे कह रहा तीन बराबर भागों में बांटा जाता है और फिर समांतर क्रम में जोड़ दिया जाता है। तो तीन बराबर भागों में बांटने पर तीन बराबर या समान भागों में बांटने पर, बांटने पर निकालेंगे आर वन या आर वन डैश बराबर ले लो तो तीन भागों में बांटेंगे तो तीन three L R, R two dash भी हो जाएगा कितना थ्री आर, और आर थ्री डैश भी बराबर हो जाएगा थ्री आर के। तीन बराबर भागों में बांट दिया गया। अब इन्हें समांतर क्रम में जोड़ा जाता है, फिर कह रहा है तुल्य प्रतिरोध ज्ञात कीजिए, तो लिखेंगे समांतर क्रम में जोड़ने पर तुल्य प्रतिरोध। समांतर क्रम में जोड़ेंगे तो वन अपॉन आर बराबर जो होगा या वन अपॉन आर डैश बराबर होगा one upon R one dash, one upon R two dash, one upon R three dash. तो one upon three R, one upon R two dash का भी मान दे रहा है थ्री आर, और आर थ्री डैश का भी मान दे रहा है थ्री आर. हर समान है जुड़ जाएंगे तो वन अपॉन आर डैश बराबर आ जाएगा three upon three R. R three तीन से तीन कट गया, वन अपॉन आर डैश बराबर one upon R. R dash का वन में गुणा करेंगे आर डैश आएगा, आर का एक में गुणा करेंगे आर आएगा, तो आंसर आपका जो आ गया वो कितना आ गया आर ओम। तो इसका जो इस प्रकार जो रिजल्ट आपका निकलेगा आंसर वो कितना आएगा आर ओम आ जाएगा। नोट कीजिए इसको। ट्वेंटी फोर नंबर जो आपका प्रश्न है उसमें आपसे कह रहा है चौबीस नंबर में आपसे कह रहा है कि एक किलोग्राम तांबे के एक पदार्थ है, एक टुकड़े को एक मिलीमीटर मोटे तथा दूसरे टुकड़े को दो मिलीमीटर मोटे तारों में खींचा जाता है, मतलब द्रव्यमान उसका क्या दे रहा है समान दे रहा है। तो जब द्रव्यमान समान है तो आपको पता है अभी सिद्ध कर चुके हैं पिछले न्यूमेरिकल में कि क्या होगा आयतन समान होगा। कह रहा है तारों के प्रतिरोधों की तुलना कीजिए, तो प्रतिरोधों की तुलना करना है। एक किलोग्राम द्रव्यमान का तार, तो पहले तार का जो व्यास दे रहा है वो एक मिलीमीटर दे रहा है, पहले तार का व्यास, व्यास जो है वो दे रहा है एक मिलीमीटर, डी वन हो गया, और दूसरे तार का व्यास डी टू बराबर दे रहा है दो मिलीमीटर। माना तार की लंबाइयाँ, तार की जो हमने लंबाइयाँ मान ली एल वन व एल टू हैं। ये मान ली हमने तार की लंबाइयाँ जो हैं वो एल वन व एल टू हैं। अब देखो इससे निकालेंगे हम लोग क्या, तार की लंबाइयाँ तो आपको पता चल गई, तो आपको पता है कि जो आयतन जब द्रव्यमान समान है तो आयतन क्या होगा, समान होगा। तो आयतन जो वी वन होगा वो बराबर किसके होगा, आयतन वी टू के, आयतन वी टू के। आयतन बराबर क्या होता है, क्षेत्रफल इंटू लंबाई, क्षेत्रफल इंटू लंबाई। क्षेत्रफल ये ए टू है तो ए टू ले लो। क्षेत्रफल का फार्मूला होता है पाई आर वन स्क्वायर, ये एल वन, ये pi R two square L two, या ऐसे कर लो और सॉल्व कर लो, फिर उसके बाद करते हैं। निकालेंगे L one upon L two, A two upon ये मल्टीप्लाई में इधर डिवाइड में, इसका मान पाई आर टू स्क्वायर, इसका पाई आर वन स्क्वायर, पाई से पाई कैंसिल, इसको लिख सकते हैं R two upon R one का whole square, L one upon L two बराबर आर का मान रखेंगे तो आर तो आपको पता नहीं है, लेकिन आपको पता है कि व्यास का दोगुना जो होता है वो त्रिज्या का दोगुना क्या होता है, व्यास, तो दो का ऊपर गुणा कर दिया और दो का नीचे गुणा कर दिया, ये व्यास बन गए। तो टू आर टू मतलब ये व्यास डी टू ये दे रहा है दो मिलीमीटर, और ये बराबर किसके था, A two upon A one के भी, और दो मिलीमीटर, और ये कितना दे रहा है, एक मिलीमीटर। काट देंगे दोनों को तो क्या आएगा, दो बटे स्क्वायर है तो चार बटे एक आ जाएगा, इतना आ गया। अब आपसे कह रहा है प्रतिरोधों की तुलना करना है, मतलब प्रतिरोधों का अनुपात निकालना है, तो प्रतिरोध आर वन अपॉन प्रतिरोध आर टू, आर वन जो है rho L one upon A one, ये rho L two upon A two, rho से रो कट गया, ये L one upon L two into A two upon A one, ये हो जाएगा। L one upon L two, L one upon L two क्या दे रहा है, चार बटे एक, तो R one upon R two बराबर चार बटे एक, और A two upon A one, A two upon A one भी कितना दे रहा है, चार बटे एक, तो यहाँ भी हो जाएगा चार बटे एक। तो R one upon R two बराबर आएगा चार चौको सोलह बटे एक, तो अनुपात हो गया आर वन अनुपात आर टू बराबर सोलह अनुपात एक के, ये आ गया इसका आंसर। नोट कीजिए।
25 नंबर देखिए, 25 नंबर प्रश्न में कह रहा है तांबे के समान द्रव्यमान के दो तार ए तथा बी है, ठीक है। इनकी लंबाइयाँ जो है, तार ए की लंबाई कह रहा है बी की लंबाई की कितनी है, दोगुनी है। तो माना तार बी की लंबाई, तार बी की लंबाई, तार बी की जो लंबाई है वो हमने मान लिया कितनी, एल टू बराबर मान लिया एल। तब तार ए की लंबाई, ए की जो लंबाई होगी एल वन बराबर वो कितनी हो जाएगी, टू एल, क्योंकि कह रहा था ए की लंबाई बी की लंबाई की दोगुनी है, तो ये एल है तो ये कितना है, टू एल है। कह रहा है द्रव्यमान समान है, तो द्रव्यमान जब समान है तो आयतन क्या होगा, समान होगा। और तार ए का जो प्रतिरोध दे रहा है, तार ए का प्रतिरोध भी दे रहा है, ए का प्रतिरोध जो है वो आर बराबर आपको दे रहा है 160 ओम, आर वन बराबर 160 ओम। आर टू निकालना है आप सबको, तो आप लगाएंगे क्या, आयतन वी वन बराबर आयतन वी टू, क्योंकि द्रव्यमान समान है और एक ही पदार्थ है, तो लिखेंगे क्या, आयतन वी वन बराबर आयतन वी टू, और आयतन बराबर क्या होता है, क्षेत्रफल इंटू लंबाई। तो ए वन एल वन बराबर ए टू एल टू, यहाँ पे L one upon L two बराबर A two upon A one, ये इधर डिवाइड में आ गया, ये इधर डिवाइड में चला गया। एल वन का जो मान दे रहा है वो दे रहा है कितना, एल वन बराबर टू एल, और एल टू कितना दे रहा है एल, एल से एल कैंसिल हो गया, तो ये आएगा L one upon L two A two upon A one बराबर कितना आएगा, दो बटे एक या दो, ये लिख सकते हैं हम लोग। अब क्या करेंगे, प्रतिरोध निकालेंगे, प्रतिरोध आर वन अपॉन प्रतिरोध आर टू, जैसे अभी तक करते आए हैं, तो निकालेंगे प्रतिरोध आर वन अपॉन प्रतिरोध आर टू बराबर आर वन वही rho L one upon A one, इसका rho L two upon A two, rho से रो कैंसिल हो जाएगा, A two upon A one into L one upon L two. A two upon A one दे रहा है दो बटे, यहाँ से देखो वैल्यू निकालेंगे। प्रतिरोध आर वन का जो मान दे रहा है वो कितना दे रहा है, 160 दे रहा है, तो यहाँ रखेंगे 160 बटे R two. A two upon A one, तो A two upon A one जो दे रहा है वो कितना दे रहा है, दो के या दो बटे एक के, और L one upon L two ये भी दे रहा है दो बटे एक के, तो ये हो जाएगा दो दूनी चार, और चार से इसको काटेंगे चालीस, तो चालीस बटे आर टू बराबर एक, आर टू का एक में गुणा करेंगे आर टू, और ये हो जाएगा चालीस, तो चालीस ओम दूसरे तार का क्या होगा, प्रतिरोध होगा। ये इसका आंसर हो गया। नोट कीजिए 25 नंबर।
इसके बाद देखिए twenty six number, twenty six number प्रश्न आपसे कह रहा है, कह रहा है एक तार का प्रतिरोध सोलह ओम है। तो लिखेंगे तार का प्रतिरोध जो दे रहा है, तार का प्रतिरोध आर वन बराबर जो है वो है सोलह ओम। इसके बाद आपसे कह रहा है, कह रहा है उसे पिघलाकर पहले से आधी लंबाई का तार कर दिया जाता है। माना इसकी लंबाई, माना तार की लंबाई एल वन बराबर एल है तथा परिच्छेद क्षेत्रफल बराबर ए वन है। जब तार की लंबाई आधी कर दी गई, तार की लंबाई जो है वो एल टू बराबर कितनी हो गई, एल बाई टू के जितनी थी उसकी आधी। तब निकालेंगे क्षेत्रफल, तब क्षेत्रफल, तब माना क्षेत्रफल बराबर, क्षेत्रफल बराबर हमने मान लिया ए टू है। अब देखो आपको पता है कि इनके क्या होगा, आयतन समान होगा, क्योंकि उसी तार की लंबाई को क्या किया गया, आधा किया गया है, उसी को छोटा किया गया है पिघलाकर। तो हम क्या करेंगे, आयतन वी वन बराबर आयतन वी टू, वी वन बराबर वही ए वन एल वन, ये ए टू एल टू। काफ़ी क्वेश्चन कर चुके हो इस टाइप के, तो अब आपको तो वैसे भी आ रहे होंगे, तो आपको तो पहले तो वीडियो रोक के खुद लगाना चाहिए प्रश्न, फिर ना आए तब इसको देखो। क्या होगा, L one upon L two को नीचे ले आए, A two upon L one, A one को इसको नीचे ले गए। एल वन का मान आपको दे रहा है एल, एल टू का मान दे रहा है एल अपॉन टू, एल से एल कैंसिल, ये दो ऊपर चला जाएगा, तो L one upon L two A two upon A one बराबर कितने के हो जाएगा, दो के। आपसे कह रहा है प्रतिरोध ज्ञात कीजिए इसका दूसरे का, तो क्या लगाएंगे फार्मूला, प्रतिरोध आर वन अपॉन प्रतिरोध आर टू। आर वन बराबर rho L one upon A one, ये rho L two upon A two, rho से रो कैंसिल हो गया, आएगा A two upon A one into L one upon L two. R one upon R two equal A two upon A one, तो A two upon A one देखें तो कितना दे रहा है, दो, L one upon L two, तो L one upon L two भी कितना दे रहा है, दो, इसका मान दे रहा है चार, और ये हो जाएगा चार, आर टू इधर चला जाएगा, तो आर टू बराबर चार, और ये इधर मल्टीप्लाई में तो इसके डिवाइड में आ जाएगा, चार से चार कैंसिल, तो आर टू का मान जो आएगा चार एकम चार, मतलब एक ओम इसका आंसर हो जाएगा। इसका जो प्रतिरोध आएगा वो कितना आएगा, एक ओम। सॉरी यहाँ गलत रख दिया, यहाँ पे सोलह दे रहा था, तो इसकी जगह क्या लिखेंगे, सोलह, तो यहाँ क्या होगा, सोलह, चार से काटेंगे कितने बार जाएगा, चार बार, चार चौको सोलह, चार ओम आ गया इसका आंसर। नोट कीजिए। देखिए ट्वेंटी सेवन नंबर, ट्वेंटी सेवन में कह रहा है एक तार का प्रतिरोध आठ ओम है। तो पहले तो स्क्रीन में आपको प्रश्न दिया गया, इस सवाल को पढ़ेंगे और उसके बाद आप लोग स्वयं करेंगे, फिर उसके बाद आप लोग आंसर टैली करेंगे। कह रहा है एक तार का प्रतिरोध आर आठ ओम है, तो दे रहा है तार का प्रतिरोध जो दे रहा है वो आर वन बराबर दे रहा है आठ ओम के। इसके बाद आपसे कह रहा है कि इसे दोगुनी लंबाई तक खींचा जाता है, तो माना इसकी लंबाई, माना तार की जो लंबाई है वो एल वन बराबर कितना के है, एल के, दोगुनी लंबाई तक खींचा गया तो बाद में तार की लंबाई। अब इसका मानेंगे पहले तब तार का अनुप्रस्थ परिच्छेद क्षेत्रफल, तो तार का परिच्छेद क्षेत्रफल हमने जो माना वो मान लिया ए वन। जब तार की लंबाई कितनी कर दी गई, दोगुनी लंबाई तक खींचा गया, मतलब एल टू बराबर जो एल था वो कितना कर दिया गया, टू एल। अब मान लेंगे क्षेत्रफल, तब परिच्छेद क्षेत्रफल, तब परिच्छेद क्षेत्रफल हम लोगों ने क्या मान लिया, ए टू मान लिया। अब कह रहा है आपसे कि यदि इसका प्रतिरोध आठ ओम था, लंबाई दोगुनी कर दी जाए तो इसका प्रतिरोध ज्ञात कीजिए। तो देखो आपको पता है कि अगर सेम है तो इसका आयतन जो होगा, आयतन वी वन बराबर किसके होगा, आयतन वी टू के, आपको पता है आयतन वी टू, आयतन वी वन बराबर क्या होता है, क्षेत्रफल इंटू लंबाई और क्षेत्रफल इंटू लंबाई। तो A one upon A two या L one upon L two, L one upon L two बराबर A two upon A one. L one बच्चों दे रहा था एल के, एल टू आपको जो दे रहा है वो दे रहा है टू एल के, एल से एल कैंसिल हो गया तो L one upon L two A two upon A one बराबर कितना आ जाएगा, वन अपॉन टू के। अब निकालेंगे प्रतिरोध, जैसे अभी तक करते आए हैं। प्रतिरोध आर वन अपॉन प्रतिरोध आर टू के, प्रतिरोध आर टू बराबर जो होगा वो होगा rho L one upon A one upon rho L two upon A two के। रो से रो कैंसिल हो गया, आर वन की वैल्यू रखेंगे आठ बटे आर टू बराबर, रो से रो कैंसिल, ये ऊपर जाएगा तो हो जाएगा एल वन, ये एल वन के नीचे एल टू और ये ए टू के नीचे A one, A two upon A one के। Eight upon R two, R two का मान आपको कितना दे रहा था, ज्ञात करना है R two. L one upon L two कितना दे रहा है, एक बटे दो, तो ये हो जाएगा एक बटे दो। A two upon A one कितना दे रहा है, A two upon A one एक बटे दो, तो ये हो जाएगा एक बटे दो। तो दो दूनी चार और चार अट्ठे बत्तीस, तो are to का जो मान आएगा वो आ जाएगा थर्टी टू ओम। ये हो गया इसका आंसर प्रश्न संख्या ट्वेंटी सेवन का। नोट कीजिए इसको भी जल्दी। देखिए प्रश्न नंबर ट्वेंटी एट, अट्ठाईस नंबर प्रश्न में आपसे कह रहा है किसी धातु के बीस सेंटीमीटर लंबे तार को खींचकर उसकी लंबाई पच्चीस प्रतिशत बढ़ा दी जाती है। तो कह रहा है नए तार के प्रतिरोध में प्रतिशत वृद्धि ज्ञात कीजिए। तो तार की जो लंबाई है वो कितनी दे रहा है, एल वन बीस सेंटीमीटर दे रहा है। तो तार की जो लंबाई दे रहा है, लंबाई एल वन बराबर दे रहा है बीस सेंटीमीटर। कह रहा है लंबाई में पच्चीस प्रतिशत की वृद्धि की गई, तो लंबाई में पच्चीस प्रतिशत की वृद्धि करने पर, वृद्धि करने पर निकालेंगे तार की लंबाई अब कितनी हो जाएगी। तार की जो लंबाई हुई, लंबाई एल टू जो आ गई वो कितनी, पहले बीस थी और बीस का ही पच्चीस परसेंट बढ़ाया गया, तो बीस का जब पच्चीस प्रतिशत हटाएंगे बढ़ाएंगे तो प्रतिशत हटाते हैं तो आपको पता है कितने से डिवाइड करते हैं, हंड्रेड से। पच्चीस से इसको काटेंगे पच्चीस चौको सौ और चार से इसको काटेंगे चार पंचे बीस, तो एल टू जो आएगा वो आएगा बीस प्लस पाँच, मतलब एल टू का मान आएगा पच्चीस सेंटीमीटर। ये आ गया। अब इसके बाद आपसे क्या कह रहा है, कह रहा है कि प्रतिरोध में प्रतिशत वृद्धि ज्ञात कीजिए। देखो वह जो तार था उसी तार को बढ़ा के लंबाई में वृद्धि की गई है, अर्थात आयतन क्या होगा, समान होगा। तो आयतन वी वन बराबर आयतन वी टू, क्लियर, क्योंकि क्या होगा, द्रव्यमान समान है तो आयतन समान होंगे, क्योंकि एक ही पदार्थ है तो घनत्व समान हो जाएंगे। तो ये होगा ए वन एल वन बराबर ए टू एल टू, तो ये A one upon A two या L one upon L two ये मल्टीप्लाई में इधर डिवाइड में, और ये ए टू अपॉन ये ए वन। एल वन आपको दे रहा है कितना, बीस सेंटीमीटर, और एल टू कितना दे रहा है पच्चीस। पाँच से काटेंगे, पाँच चौको बीस और पचम पच्चीस, पाँच से डिवाइड किया बीस को चार बार गया, पाँच से पच्चीस को किया कितने बार जाएगा, पाँच बार। अब ये L one upon L two आ गया चार बटे पाँच और या A two upon A one भी आ गया चार बटे पाँच। अब निकालेंगे प्रतिरोध R one upon R two का। प्रतिरोध आर वन अपॉन प्रतिरोध आर टू की बात करते हैं। प्रतिरोध किसकी, आर टू की। आर वन होता है rho L one upon A one और आर टू भी होगा rho L two upon A two. Rho से रो आपका कैंसिल हो गया, तो जब निकालेंगे तो ये आएगा R one upon R two बराबर रो से रो कैंसिल बचेगा L one upon L two. अब देखो ये क्या हो जाएगा, L one upon L two और ये ए टू ऊपर जाएगा तो हो जाएगा A two upon A one, A two upon A one के। तो R one upon R two equal L one upon L two, तो L one upon L two कितना दे रहा है चार बटे पाँच, ये हो गया चार बटे पाँच। और A two upon A one भी क्या दे रहा है, A two upon A one भी आपको दे रहा है चार बटे पाँच, तो ये भी हो जाएगा चार बटे पाँच। तो R one upon R two जो आएगा वो आएगा चार चौको सोलह बटे पच्चीस के। यहाँ से अगर आर टू का मान निकालें तो देखेंगे कि आर टू बराबर जो आएगा ये पच्चीस इस तरफ चला जाएगा, पच्चीस आर वन, और ये नीचे आ जाएगा सोलह ही आ गया आर टू। मतलब पहले जो प्रतिरोध आर वन था वो अब कितना हो गया पच्चीस आर वन बटे सोलह, पहले से बढ़ गया। तो निकालेंगे प्रतिशत वृद्धि, प्रतिरोध के मान में या प्रतिरोध में प्रतिशत वृद्धि, प्रतिशत वृद्धि, प्रतिशत वृद्धि जब निकालेंगे तो आएगा वृद्धि अपॉन प्रारंभिक प्रतिरोध, वृद्धि कितने की हुई अपॉन प्रारंभिक प्रतिरोध इंटू हंड्रेड। अब वृद्धि देखिए कितनी की हुई, तो देखो पहले था आर वन, अब हो गया आर टू, तो वृद्धि जो हुई आर टू में हम अगर आर वन घटा दें और प्रारंभिक प्रतिरोध था आर वन इंटू हंड्रेड लिख दें तो ये आ जाएगा प्रतिशत वृद्धि। आर टू का मान दे रहा है पच्चीस बटे सोलह आर वन, तो ये हो गया पच्चीस बटे सोलह आर वन माइनस ये दे रहा है आर वन और अपॉन में दे रहा है आर वन इंटू हंड्रेड।
आर वन आप ऊपर से सोलह एल सी एम लेंगे तो सोलह के इसमें गुणा होगा, सोलह लिया एल सी एम आपने, तो ये होगा पच्चीस आर वन माइनस सोलह का आर वन में करेंगे सोलह आर वन इंटू हंड्रेड, और ये आर वन पहले से था, पच्चीस में सोलह गए बचेगा नाइन आर वन, और ये दे रहा है सोलह R one into hundred. R one से आर वन कैंसिल, चार चौको सोलह, पच्चीस चौको सौ, पच्चीस नवैया आ जाएगा दो सौ पच्चीस और नीचे आएगा चार, चार से इसको डिवाइड करेंगे दो सौ पच्चीस को, तो जब चार से दो सौ पच्चीस को डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा चार पंचे बीस, बचेंगे कितने, बीस में हटा दिए गए, बाईस में से बीस हट गए तो बचेंगे दो, दो इसको दिया, चार छंग चौबीस, दशमलव बचे एक, दशमलव लगाया दस, चार दूनी आठ, चार पंचे बीस, तो इसका मान आएगा छप्पन दशमलव दो पाँच प्रतिशत की इसमें क्या हो जाएगी, वृद्धि हो जाएगी। ये आ गया आपका इसका आंसर, नोट कर लीजिए। ट्वेंटी नाइन नंबर प्रश्न देखिए, ट्वेंटी नाइन नंबर में कह रहा है दो सौ वोल्ट का एक बल्ब है, तो बल्ब का जो विभवांतर दे रहा है वो दो सौ वोल्ट दे रहा है। बल्ब का विभवांतर जो है V बराबर वो दे रहा है दो सौ वोल्ट। ये हो गया बल्ब का विभवांतर। और आपसे कह रहा है कि धारा कितनी लेता है, कह रहा है दो एम्पियर की धारा लेता है, तो धारा जो है आई बराबर वो है टू पॉइंट जीरो एम्पियर या जीरो पॉइंट टू एम्पियर की है, जीरो पॉइंट टू एम्पियर की दे रहा है धारा। इसके बाद कह रहा है कि इसके तंतु की जो लंबाई है वो दे रहा है बाईस सेंटीमीटर, तो एल का मान जो हो गया वो हो गया बाईस सेंटीमीटर। आपसे कह रहा है कि इसका जो कह रहा है तंतु का विशिष्ट प्रतिरोध दे रहा है आपको, विशिष्ट प्रतिरोध, विशिष्ट प्रतिरोध रो जो है उसका मान आपको दे रहा है, कह रहा है कि सेवन इंटू टेन की power minus five, seven into ten की power minus five ohm centimetre, इतने ओम सेंटीमीटर दे रहा है। आपसे कह रहा है कि व्यास की गणना कीजिए, तो देखो इसको तो ओम मीटर में बदलिए पहले, तो टेन की पावर माइनस फाइव और सेंटीमीटर को मीटर बदलते हैं तो दस की आते माइनस दो का गुणा करते हैं, इतने ओम मीटर हो जाएगा। रो बराबर आएगा सेवन इंटू टेन की पावर पाँच दो सात माइनस सात, इतने ओम मीटर के। आर निकालना है, आर बराबर क्या होता है, rho upon V upon I लग दो रख दो, और आर की जगह रखेंगे rho L upon pi R square के, क्योंकि ए होता है रो एल अपॉन ए, ए की जगह pi R square V upon I के। रो का मान आपको दे रहा है सेवन इंटू टेन की पावर माइनस सेवन, ये दे रहा है। एल का मान आपको जो दे रहा है वो दे रहा है बाईस सेंटीमीटर।
पाई का मान रखेंगे बाईस बटे सात, आर स्क्वायर ज्ञात करना है। वी आपको दे रहा है टू हंड्रेड, आई का जो मान दे रहा है वो दे रहा है जीरो पॉइंट टू, दशमलव काटेंगे एक जीरो, दो से काटेंगे कितना आएगा एक हज़ार आ जाएगा। बाईस से बाईस कट गया, सात ऊपर जाएगा, सात का स्क्वायर हो जाएगा, तो ये हो जाएगा सेवन का स्क्वायर टेन की पावर माइनस सेवन बराबर एक हज़ार को लिख सकते हैं दस की घात तीन गुणा, ये ऊपर आएगा तो ये क्या हो जाएगा आर स्क्वायर, तो आर स्क्वायर इक्वल सेवन का स्क्वायर इंटू टेन की पावर माइनस सेवन, टेन की पावर थ्री इधर गुणा में थी तो इधर भाग में, ऊपर जाएगा टेन की पावर क्या हो जाएगा सेवन का स्क्वायर इंटू टेन की पावर माइनस सेवन, ऊपर जाएगा घात माइनस में, आर स्क्वायर बराबर सेवन का स्क्वायर इंटू टेन की पावर माइनस टेन, तो आर बराबर आएगा स्क्वायर हटा देंगे तो बचेगा सेवन, इसका स्क्वायर रूट लेंगे टेन की पावर माइनस फाइव, इतने क्या आ गया मीटर। ये क्या है आपकी त्रिज्या, आपको क्या निकालना है व्यास, तो इसका व्यास निकालेंगे, कितने का मल्टीप्लाई कर देंगे, इसमें मल्टीप्लाई करेंगे आप टू का, तो हो जाएगा फोर्टीन इंटू टेन की पावर माइनस फाइव। देखिए कहीं मिस्टेक तो नहीं हुआ पावर में, दो सौ वोल्ट दे रहा था, जीरो पॉइंट टू एम्पियर था, बाईस सेंटीमीटर था, ये सेंटीमीटर था, इसको आप लोगों ने, हम लोगों ने मीटर में नहीं बदला है, बाईस सेंटीमीटर को। तो यहाँ भी टेन की पावर माइनस दो होगा, तो यहाँ माइनस दो करेंगे तो यहाँ क्या आएगा माइनस दो, मतलब यहाँ चलेगा नाइन, यहाँ क्या चलेगा नाइन, और नौ तीन बारह, और बारह का आधा छः। अब इससे निकालेंगे व्यास, या आप आर बराबर लिख सकते हैं सेवन इंटू टेन की power minus four into ten की पावर माइनस दो मीटर, और टेन की पावर माइनस दो मीटर हटाएंगे तो जब सेंटीमीटर को मीटर बदलते हैं दस की आते माइनस दो का गुणा करते हैं, और जब सेंटीमीटर बदल देंगे तो दस की घात माइनस दो को हटा देंगे तो इतने मीटर आ गया। ये आ गई त्रिज्या, आपको निकालना है व्यास। व्यास बराबर होता है टू इंटू त्रिज्या के, टू इंटू त्रिज्या दे रहा है सेवन इंटू टेन की पावर माइनस फोर, तो सात दूनी चौदह गुणा दस की घात माइनस चार सेंटीमीटर। ये आ गया इसका, इस प्रश्न का व्यास। प्रश्न संख्या ट्वेंटी नाइन नोट कीजिए। थर्टी नंबर कह रहा है कार्बन के गुटके का size one point zero centimetre into one point zero centimetre into पचास सेंटीमीटर है। तो गुटके का आपको साइज दे रहा है, गुटके का साइज यह आपको दे रहा है one point zero centimetre into one point zero centimetre, into one point zero centimetre into five point zero centimetre या जी फिफ्टी सेंटीमीटर, ये दे रहा है आपको। आपसे कह रहा है कि प्रतिरोध ज्ञात कीजिए। नंबर एक वर्गाकार गुटका जब लिया जाता है और विशिष्ट प्रतिरोध दे रहा है आपको, विशिष्ट प्रतिरोध, जब विशिष्ट प्रतिरोध दे रहा है rho equal three point five into ten की power minus three centimetre, three point five into ten की power minus three centi ohm centimetre. तो रो इक्वल जो होगा वो होगा three point five into ten की पावर माइनस तीन में दो बढ़ा देंगे घात, क्योंकि मीटर बदलना है तो टेन की पावर माइनस के हो जाएगा फाइव ओम मीटर, ये हो गया। अब इसमें कह रहा है कि इसका क्या ज्ञात करना है कि प्रतिरोध नंबर एक वर्गाकार सिरों के बीच प्रतिरोध निकालना है, वर्गाकार सिरों के लिए, वर्गाकार सिरों के लिए जब आप लोग ज्ञात करेंगे तो क्या आएगा, ए का जो मान होगा वो होगा ये वर्ग, वर्ग क्या होता है, वर्ग की दोनों भुजाएं समान होती हैं तब ये दोनों भुजाएं लेंगे, तो इसका इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा one point zero centimetre square. Metre square बदल देंगे तो one point zero into ten की पावर माइनस के चार सेंटीमीटर स्क्वायर, क्योंकि सेंटीमीटर का जब करते हैं स्क्वायर मीटर बदलते हैं तो क्या करते हैं टेन की पावर माइनस दो का गुणा, और सेंटीमीटर का स्क्वायर तो टेन की पावर माइनस टू का स्क्वायर टेन की पावर माइनस फोर हो जाएगा। और लंबाई जब लेंगे तो लंबाई कितनी आएगी, ये वाली बची भुजा, तो फाइव पॉइंट जीरो या पचास, सॉरी पचास सेंटीमीटर। इसके बाद देखो जब आ गया ये आपका तो निकालेंगे तब प्रतिरोध आर वन बराबर रो एल अपॉन सेंटीमीटर को मीटर बदल देंगे टेन की पावर माइनस दो का गुणा। रो का मान दे रहा है आपको three point five into ten की पावर माइनस फाइव, लंबाई दे रहा है पचास गुणा दस की घात माइनस दो, ए आपको दे रहा है जो क्षेत्रफल का मान वो आपको कितना आया है वन इंटू टेन की पावर माइनस फोर, या वन पॉइंट जीरो भी लिख सकते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो आर वन आएगा, अब देखो इसका मल्टीप्लाई करेंगे पचम पच्चीस, पाँच तई पंद्रह और पंद्रह और दो सत्रह, एक ये जीरो, एक अंक बाद दशमलव गुणा दस की घात पाँच, दो माइनस के सात और ये ऊपर जाएगा तो माइनस के सात और प्लस के चार, तो आर वन का जो मान आएगा एक सौ पचहत्तर गुणा दस की घात सात में चार जाएंगे तो कितना बचेगा, माइनस के तीन बच जाएगा।
सात में चार जाएंगे कितना बचेगा, माइनस के तीन बचेगा। अब इसको हम तीन अंक इस तरफ ले आए तो आर वन हो जाएगा, इस तरफ तीन अंक आएंगे तो zero point one seven five, तीन अंक इस तरफ आएंगे, तीन घातें प्लस की होंगी तो तीन माइनस से तीन प्लस वाली कैंसिल, तो इतने ओम आ जाएगा। ये आ गया आर वन। Are to की अगर आप बात करें are to की, तो are to कब निकालेंगे, जब क्या करेगा, आयताकार ले रहा है दो आयताकार विपरीत फलकों के बीच, तो सेकंड में कह रहा है आयताकार फलकों के बीच। आयताकार फलकों को जब कह रहा है तो जब आयताकार फलक लेंगे तो क्या होगा, आयत की लंबाई और चौड़ाई में अंतर होता है, तो ये वाला लेंगे क्षेत्रफल। आयताकार फलकों के बीच जो लंबाई होगी एल बराबर वो कितना आएगा, एक सेंटीमीटर। सेंटीमीटर को मीटर बदल देंगे तो आ जाएगा कितना, one point zero into ten के पावर माइनस दो मीटर। इसके बाद क्या करेंगे, निकालेंगे क्षेत्रफल। तो क्षेत्रफल ए बराबर ये लेंगे, पचास का एक में गुणा करेंगे आएगा पचास सेंटीमीटर स्क्वायर। मीटर में बदलेंगे तो ए इंटू पचास गुणा दस की घात माइनस के चार मीटर स्क्वायर, ये हो जाएगा। अब निकालेंगे प्रतिरोध, तब प्रतिरोध, तब प्रतिरोध are to, are to बराबर वही rho L upon A. Rho का मान आपको दे रहा था, कितना दे रहा था, three point five into ten की पावर माइनस फाइव, तो three point five into ten की पावर माइनस फाइव। एल की वैल्यू रखेंगे तो जो एल का मान दे रहा है आपको वो कितना दे रहा था, इसमें आया वन पॉइंट जीरो सेंटीमीटर या one point zero into ten की पावर माइनस दो मीटर। इसको रखेंगे, दे रहा है पचास गुणा दस की घात माइनस चार, ये क्षेत्रफल हो गया। पाँच से काटेंगे, पाँच दाम पचास, पाँच सते पैंतीस, जीरो दशमलव सात, यह आएगा जीरो दशमलव सात गुणा दस की घात पाँच दो सात माइनस चार, और ये प्लस के एक घात कम होगी, माइनस तीन माइनस तीन ऊपर जाएगा, प्लस के तीन। Are to जो आएगा वो आएगा zero point seven into ten की पावर माइनस के चार। एक अंक इस तरफ चला जाएगा तो सेवन पॉइंट फाइव, जब अगर उस तरफ जाते हैं तो घात आपको पता है माइनस की होती है, तो seven point zero into ten की पावर माइनस फाइव इतने ओम इस थर्टी नंबर प्रश्न का आंसर हो जाएगा। इस प्रकार ये थर्टी नंबर प्रश्न आपका कंप्लीट हो गया। नोट कीजिए।